Hello aspirants, welcome to Shunya PCS. Shunya PCS की इस क्लासेस में मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। शून्य पीसीएस परिवार का ये एक छोटा सा कंट्रीब्यूशन है आप सभी एस्पिरेंट्स के BPSC की इस परीक्षा में। That means all those aspirants who are preparing for BPSC preparation, that is BPSC की प्रिलिमिनरी एग्जाम्स की जो लोग तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए शून्य पीसीएस परिवार का एक छोटा सा कंट्रीब्यूशन है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का इंपॉर्टेंट सेशन, जिसमें हम Vice President ऑफ इंडिया के ऊपर बात करेंगे, जिसमें हम प्रधानमंत्री के ऊपर बात करेंगे और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के ऊपर बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले Vice President ऑफ इंडिया की अगर हम बात करें तो इसका जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन अगर हम बात करना चाहें, that means या हम इस तरह से कहें कि भाई संविधान में किस अनुच्छेद के तहत, that is under which article the provision of vice president is there. तो यहां पर article 63, when you will read article 63 you will find that कि article 63 says that there shall be a vice president of India. ठीक है, तो यहां पर ध्यान में रखिएगा कि Vice President कौन होगा, इसका कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन कहाँ है, अनुच्छेद 63 में है। और आर्टिकल 63 क्या कह रहा है कि भारत में क्या होगा, उपराष्ट्रपति होगा। ठीक है, अब इसकी हायरार्की की बात करें तो ये सेकंड हाईएस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, that is संविधान के हिसाब से सबसे ऊपर जो है प्रेसिडेंट का पोस्ट, और उस पोस्ट के बाद सेकंड नंबर पर जो आता है वो है उपराष्ट्रपति का पद। ठीक है, अगर इसके कार्यकाल की बात करें कि इनका टेन्योर क्या होगा, who how how long the president vice president will serve, यहां पर पांच साल का इनको जो है कार्य, he serves for five year term and continue in office irrespective of the expiry. तो यहां पर ध्यान में रखना है कि जो, जो कोई भी भारत का उपराष्ट्रपति होगा वो जो है पांच साल के लिए जो है इसका टर्म रहेगा, और उसके बाद जब तक नया Vice President चुनकर नहीं आ जाता तब तक वो अपने पद पर बना रहेगा। सो, ये इंफॉर्मेशन आपको कहां से मिल रहा है, तो आर्टिकल 67 जो है वो आपको इस बात की इंफॉर्मेशन देता है कि जो उपराष्ट्रपति है उसका कार्यकाल जो है पांच साल का होगा और उपराष्ट्रपति अपने पद पर तब तक बना रहेगा जब तक कि उसका सक्सेसर या नया उपराष्ट्रपति चुनकर नहीं आ जाता है। ठीक है, तो मैंने अभी आपसे कहा था आर्टिकल 63 की बात करता है कि भारत में एक उपराष्ट्रपति होगा। अब कुछ फैक्ट्स के ऊपर हम बात कर लेते हैं। भारत के पहले उपराष्ट्रपति, first vice president of India थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ठीक है, इन्होंने 13 मई उन्नीस सौ बावन से लेकर 12 मई 1957 तक फर्स्ट अपना ऑफिस या फर्स्ट टेन्योर इन्होंने सर्व किया था, और ठीक उसके बाद ही इन्होंने 13 मई 1957 से लेकर 12 मई 1962 तक उनका सेकंड कार्यकाल या सेकंड टेन्योर था। तो लगातार दो टेन्योर को।
एक साथ करने वाले जो भारत में उपराष्ट्रपति हैं वो हैं डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। वर्तमान की अगर हम बात करें तो इस समय हमारे पास क्या है, फोर्टीन्थ Vice President हैं और हमारे फोर्टीन्थ उपराष्ट्रपति का नाम है जगदीप धनखड़, ठीक है। 11 अगस्त 2022 को इन्होंने उपराष्ट्रपति के पद को जो है धारण किया है, ठीक है। कई बार जो है BPSC में इस तरह के इंफॉर्मेशन या कह सकते हैं फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं कि भाई भारत के इतिहास में ऐसे कौन से उपराष्ट्रपति रहे हैं जो अनअपोज्ड इलेक्टेड है, that means निर्विरोध जिनका जो है चुनाव हुआ है। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान रखिएगा, तीन ऐसे जो हैं प्रेसिडेंट रहे हैं भारत के इतिहास में जिनको अनअपोज जो है उपराष्ट्रपति चुना गया। पहले थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, पहले उपराष्ट्रपति, उसके बाद हिदायतुल्लाह साहब, और थर्ड थे शंकर दयाल शर्मा। तो शंकर दयाल शर्मा तीसरे व्यक्ति थे जिनको उपराष्ट्रपति के पद पर चुना गया, and that too unopposed. Unopposed कहने का मतलब है उनके विरोध में कोई दूसरा कैंडिडेट खड़ा ही नहीं हुआ। ये कुछ फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है, ये भी कई बार आपसे पूछी जाती हैं। वर्तमान में हमारे पास जो उपराष्ट्रपति हैं उनकी संख्या क्रम है फोर्टीन, फोर्टीन है वो। आगे बढ़ते हैं और आर्टिकल 64 की बात करते हैं। देखिए आर्टिकल 64 अगेन इंपॉर्टेंट हो जाता है Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से। आर्टिकल 64 Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है? क्योंकि एक टर्म यूज करता है ex officio chairman of the council of state. तो दैट मींस आर्टिकल 64 जो है कहता है कि जो कोई भी उपराष्ट्रपति होगा, the vice president shall be ex officio chairman of the council of state. ठीक है, तो यहाँ पर आर्टिकल 64 इसीलिए अपने आप में इंपॉर्टेंट है। कई बार इसी सीधे इसी टर्म को एग्जामिनेशन हॉल में एग्जामिनर पूछ लेता है कि अनुच्छेद 64 के हिसाब से क्या है, जो कोई भी भारत का उपराष्ट्रपति होगा वो automatically chairman of the Rajya Sabha बन जाएगा। एक्स ऑफिशियो कहने का मतलब क्या होता है कि जो भी उपराष्ट्रपति होगा वो उसी क्षण उसी समय क्या बन जाएगा, चेयरमैन ऑफ द राज्यसभा। ठीक है, यहाँ पर चेयरमैन ऑफ राज्यसभा का कोई चुनाव नहीं होगा। हाँ, जो भी भारत का उपराष्ट्रपति होगा उसी को वो उसी क्षण जो है राज्यसभा का क्या बन जाता है, पदेन सभापति बन जाता है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। ये इंफॉर्मेशन कहां से मिल रही है, आर्टिकल 64 से मिल रही है। ठीक है, यहीं पर आर्टिकल 64 और एक एग्जांपल दे रहा है कि जब उपराष्ट्रपति अपने कार्यकाल में है, that means when the person has been elected as a vice president, ठीक है, मान लीजिए उसी समय ऐसी कोई सिचुएशन आ जाती है जहाँ पर प्रेसिडेंट इज अनेबल, प्रेसिडेंट जो है, भारत के प्रेसिडेंट जो है अनअवेलेबल हैं, तो ऐसी सूरत में जो भी भारत का उपराष्ट्रपति होगा he will discharge the functions of the president. यहाँ पर जो है भारत का जो उपराष्ट्रपति है, इस पद को हमने क्यों रखा है, एक कारण या एक जस्टिफिकेशन ये है कि suppose that the president is not available, तो ऐसी सूरत में जो भी भारत का उपराष्ट्रपति होगा वो क्या करेगा, he will start acting like the president of India. और ये उपबंध कहाँ है, आर्टिकल 65 में ये प्रोविजन है, ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे, ठीक है। और जब वो प्रेसिडेंट की कह सकते हैं when he is acting like a, uh, president of India, वो उपराष्ट्रपति जब प्रेसिडेंट के तौर पर काम करेगा तो उसको सैलरी भी जो है प्रेसिडेंट की ही मिलेगी, ये भी आप ध्यान रखिएगा। ये प्रोविजन कहाँ दे रखा है, आर्टिकल 97 में, कि whenever the vice president is acting like the president of India for that period he will be served और he will be getting the salary of a president of India, ये ध्यान में रखेंगे। अब यहाँ पर बात करते हैं चुनाव की कि भाई जो उपराष्ट्रपति है उसका चुनाव कैसे होगा। Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखिएगा, आर्टिकल 66 जो है प्रोविजन है जहाँ पर election of the vice president के बारे में डिस्कशन किया गया। यहाँ पर फिर से हम इलेक्टोरल कॉलेज की बात करेंगे। यहाँ पर जो है एक इलेक्टोरल कॉलेज का निर्माण होता है, that means again electoral college कहने का मतलब हुआ कि जो उपराष्ट्रपति है उसका इलेक्शन कैसा होगा। Again it is an example of indirect election. ये इलेक्शन कैसे होगा, इनडायरेक्ट होगा। इनडायरेक्ट कहने का मतलब है जहाँ पर भारत के नागरिक जो है इस इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। यहाँ पर एक इलेक्टोरल कॉलेज को जो है इसका निर्माण किया जाएगा, ठीक है। और इस इलेक्टोरल कॉलेज के कौन-कौन सदस्य होंगे इसको भी समझ लेते हैं। इसमें होंगे members of both house of the parliament. That means अब यहाँ पर क्या है, इलेक्टेड और नॉमिनेटेड दोनों ही सदस्य, दोनों तरह के सदस्य लोकसभा और राज्यसभा के क्या होंगे, they will be part and parcel of the electoral college of the vice president. इसके, इसको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, जो, जो भी इलेक्टेड या नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं लोकसभा के, राज्यसभा के, they all are part and parcel of the electoral college of the, uh, vice president. Electoral college of vice president में ये दोनों ही लोग जो है पार्टिसिपेट करते हैं। यहाँ पर अगर हम डिफरेंस की बात करें, जो प्रेसिडेंट का इलेक्टोरल कॉलेज था उसमें केवल और केवल इलेक्टेड मेंबर्स थे, वहाँ पर नॉमिनेटेड मेंबर्स की कोई, अ, व-, कह सकते हैं उनको एंट्री नहीं दी गई थी। लेकिन यहाँ पर जो है, अ, कह सकते हैं Vice President के इलेक्टोरल कॉलेज में इलेक्टेड और नॉमिनेटेड दोनों सदस्य जो हैं रहेंगे, ठीक है।
दूसरा डिफरेंस है कि यहाँ पर जो है स्टेट लेजिस्लेचर, ठीक है, स्टेट लेजिस्लेचर के जो सदस्य हैं उनकी कोई नुमाइंदगी नहीं होती है, ठीक है। यहाँ पर हमने प्रेसिडेंट के केस में देखा था elected members of the state legislature, they are part and parcel of the electoral college. तो उपराष्ट्रपति के इलेक्टोरल कॉलेज में स्टेट से कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं आता है, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि जो भी Vice President होगा उसके लिए कुछ शर्तें हैं कि he will not have the membership of the parliament. That means अगर आपको भारत का उपराष्ट्रपति बनना है तो that means कि आपको जो है, अगर आपके पास सदस्यता है कहाँ की, लोकसभा की, अगर आपके पास सदस्यता है राज्यसभा की, तो आपको क्या करना पड़ेगा, you need to vacate that membership. That means आपको क्या करना है, वहाँ पर इनकी दोनों की सदस्यता छोड़नी पड़ेगी, ठीक है। ये कंडीशन है, 66 में ही इसका जो है प्रावधान है। ठीक इसी प्रकार से अगर आपके पास किसी राज्य की विधानसभा या विधान परिषद की सदस्यता है तो वो भी आपको छोड़नी पड़ेगी, ठीक है। तो ये जो है condition of vice president office है, इनको भी ध्यान में रखेंगे आप सब लोग। ठीक इसी प्रकार से अगर हम बात करें कि भाई क्या-क्या क्वालिफिकेशंस हैं, अगर हम बात करें क्वालिफिकेशंस की, उपराष्ट्रपति बनने के लिए क्वालिफिकेशंस क्या-क्या है, क्वालिफिकेशन फॉर Vice President, अगर आपको भारत का उपराष्ट्रपति बनना है तो इसके लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशंस हैं, तो क्वालिफिकेशन नंबर वन है कि you must be citizen of this country. सबसे पहली जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो है कि आपके पास क्या होनी चाहिए, भारत की नागरिकता होनी चाहिए। You must be citizen of this country, ठीक है। तो भारत की नागरिकता आपके पास होनी चाहिए, सिटीजनशिप ऑफ this country. उसके बाद आपने क्या किया हो, 35 इयर्स एज कंप्लीट कर ली हो, इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा, कम से कम 35 वर्ष की आपकी आयु होनी चाहिए। And you must also have the qualification for becoming a member of the Rajya Sabha. यहां पर क्या है, उपराष्ट्रपति बनने के लिए आपको सदस्यता किसकी चाहिए, कौन सी क्वालिफिकेशन, राज्यसभा के सदस्य बनने की जो और शर्तें हैं, क्वालिफिकेशंस, वो पूरी करनी पड़ेगी, ठीक है। ये ध्यान में रखना है। ये इंफॉर्मेशन आपको कहां से मिल रही है, अगेन आर्टिकल 66 से ही आपको ये इंफॉर्मेशन मिल रही है। कहां पर ये प्रोविजन है, ये सब का सब जो है आर्टिकल 66 में जो है मेंशन्ड है। इसी तरह आर्टिकल 66 भी कह रहा है, person shall not be eligible for election of vice president if he holds any office of profit. यहां पर फिर से क्या है, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट आप नहीं होगा, आपके पास लाभ का पद नहीं होना चाहिए, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं होगा, ठीक है। अगर आपके पास लाभ का पद है तो you can not be elected as a president of vice president of India, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। अब हम टर्म की का, कार्यकाल की बात करते हैं। अगेन आर्टिकल 67 इंपॉर्टेंट है, ये टर्म को परिभाषित करता है कि नॉर्मली जो है कार्यकाल क्या होगा, 5 वर्षों का होगा, ठीक है।
और सपोज दैट मान लीजिए आप सेटिस्फाइड नहीं हैं, आपको रिजाइन करना है, तो यहाँ पर क्या है, a president can also leave the office and in that case he need to write his resignation. अपने उसको क्या करना पड़ेगा, एक रेजिग्नेशन देना पड़ेगा, और ये रेजिग्नेशन किसको जाएगा, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को जाएगा। तो यहाँ पर एक कह सकते हैं कंक्लूजन आप ड्रॉ कर सकते हैं कि जब प्रेसिडेंट को रिजाइन करना होता है तो वो Vice President को रिजाइन करता है, और जब Vice President को रिजाइन करना होता है तो वो प्रेसिडेंट के नाम से अपना रेजिग्नेशन लेटर लिखते हैं। तो ध्यान में रखिएगा दोनों वाइस वर्सा है। प्रेसिडेंट रिजाइन करेगा तो अपना रेजिग्नेशन लेटर किसको देगा, Vice President को, और Vice President उपराष्ट्रपति को रिजाइन करना है तो अपना रेजिग्नेशन लेटर वो किसको देंगे, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को। ये ध्यान में रखेंगे, ठीक है। दूसरा, अगर हम उनके रिमूवल की बात करें, जैसे कि, अ, प्रेसिडेंट के केस में हमने देखा था कि वहाँ पर इंपीचमेंट का प्रक्रिया है, तो ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर Vice President को भी उनके पद से रिमूव किया जा सकता है। He can be remove from his office, लेकिन इसके लिए कहाँ पर आपको रेजोल्यूशन लाना पड़ेगा, राज्यसभा में आपको इसका जो है रेजोल्यूशन लाना पड़ेगा और उसको वहाँ से मेजोरिटी से, मेजोरिटी ऑफ द हाउस से पास कराना पड़ेगा, तभी जो है उपराष्ट्रपति को आप उसके पद से हटा सकते हैं, ठीक है। एंड, अ, उपराष्ट्रपति के लिए यहाँ पर एक और प्रोविजन है कि वो अपने पद पर तब तक बना रहेगा जब तक कि नया उपराष्ट्रपति चुनकर नहीं आ जाता है। तो until unless we don't have the new vice president, till that time the vice president will be entitled to remain in his office, ठीक है। अब यहाँ पर बात की जाती है कि भाई, अ, इलेक्शन जो है, या इनकी अगर हम बात करें कि जैसे वैकेंसी क्रिएट हो गई है, ठीक है, तो कितने जल्दी आपको जो है Vice President का जो है इलेक्शन करवाना पड़ेगा। An election to fill the vacancy caused by the expiration of the term of the vice president shall be completed before the expiry of the term. तो मान लीजिए जब उपराष्ट्रपति आप हैं, suppose that somebody is vice president of India, तो उनका कार्यकाल खत्म होने से पहले, कंप्लीटेड बिफोर, मतलब उसका कार्यकाल जब तक कंप्लीट होगा उससे पहले ही आपको क्या करना है, उपराष्ट्रपति के पद का चुनाव कर लेना है। और ये इंफॉर्मेशन आपको कहाँ से मिल रही है, आर्टिकल 68 से मिल रही है, ठीक है। मान लीजिए कि डेथ की वजह से Vice President का पोस्ट खाली हो जाए, सपोज दैट Vice President अपने पद से इस्तीफा दे दें या उनका रिमूवल हो जाए या और किसी सिचुएशन में, दैट मींस या और, और किसी अन्य कारण से उपराष्ट्रपति के पद की जो है रिक्ति क्रिएट हो जाए, that means vacancy is created, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना पड़ेगा, आपको दोबारा से यहाँ पर जो है इलेक्शन कराना पड़ेगा। That means these are the situations in which the post और the position of vice president can be vacant. किस तरीके से रिक्तियाँ क्रिएट हो सकती हैं, तो डेथ से, रिमूवल से, रेजिग्नेशन से, या मान लीजिए उनका इलेक्शन जो था वो क्या कर दिया जाए, अ, डिस-, अ, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा उसको जो है डिस्क्रेडिट कर दिया जाए, जो जिस प्रक्रिया के द्वारा आपका चुनाव हुआ था उसको ही अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया जाए या उसमें प्रॉब्लम निकल आए। तो ये कुछ सूरतें हैं, कंडीशंस हैं जहाँ पर क्या होगा, उपराष्ट्रपति का जो है चुनाव आपको करवाना पड़ेगा। आर्टिकल 68 ये इंफॉर्मेशन देता है, ठीक है। अब यहाँ पर आर्टिकल 70 जो है इंपावर करता है पार्लियामेंट को। The parliament may make such provision as it think fit for the discharge of function of the president in any contingency. मान लीजिए किसी आपातकाल में, किसी इस विपरीत परिस्थितियों में, मान लीजिए जो Vice President हैं when he is discharging the function of the president, तो ऐसी सूरत में पार्लियामेंट के द्वारा कुछ भी रूल्स और रेगुलेशंस, अ, बनाए जा सकते हैं, which is very very required. Okay, तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे आर्टिकल 70 जो पावर देता है किसको, पार्लियामेंट को, ठीक है। यहाँ पर हमने बात की थी रिमूवल ऑफ द प्रेसिडेंट, तो हमने क्या कहा था, Vice President का रिमूवल जो है राज्यसभा से ही होगा, ठीक है, ये ध्यान रखिए। क्यों? Because he is the ex officio chairman of the Rajya Sabha, he is ex officio chairman of the Rajya Sabha, and because of that कि जो उपराष्ट्रपति हैं उनका जो है रिमूवल भी कहाँ से होगा, उसके लिए आपको रेजोल्यूशन कहाँ लाना पड़ेगा, राज्यसभा में लाना पड़ेगा, और मेजॉरिटी ऑफ द हाउस जो कह सकते हैं जो सदन है राज्यसभा की, उस मेजॉरिटी से उसको अप्रूवल कराना पड़ेगा, and then only he is going to be remove from his post. ये ध्यान में रखिएगा। अब हम बात करने वाले हैं प्रधानमंत्री का, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया की बात करते हैं। He is actually the head of the government, that means प्रधानमंत्री के पद को हम कहते हैं it is the real executive, that means real, uh, power कहाँ पर है, उप यहाँ पर जो है भारत के प्रधानमंत्री के पास है। यहाँ पर एक इंफॉर्मेशन और ध्यान रखिएगा कि जो प्रेसिडेंट होता है, whosoever is the president of India, he appoints the prime minister of India. तो प्राइम मिनिस्टर की क्या होती है, अपॉइंटमेंट होती है, इस बात को हमेशा ध्यान में रखिएगा। तो प्राइम मिनिस्टर की अपॉइंटमेंट कैसे होती है, the prime minister is appointed by the president. अब जैसे मैंने आपसे कहा कि भाई प्रेसिडेंट जो है भारत का जो भी प्रेसिडेंट होगा वो क्या करता है, he appoints the prime minister. तो आप मेरे से पूछ सकते हैं कि सर कंसर्न्ड आर्टिकल बताइए, किस अनुच्छेद में ऐसा कहा गया है। तो आर्टिकल 75 आपको ये इंफॉर्मेशन देता है कि the prime minister shall be appointed by the president of India. इस बात को ध्यान में रखेंगे, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पर होता क्या है कि जो इलेक्शन भारत में होते हैं, इस इलेक्शन के माध्यम से, या हम कहें कि वर्ष 2024 में जब जनरल इलेक्शन होगा तो इंडिया से क्या होंगे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट आएँगे। दैट मीन्स कि इस भारत को हम क्या करते हैं, अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जो है डिवाइड कर देते हैं और हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से क्या होता है, एक मेंबर आता है, एक, एक प्रतिनिधित्व आता है, उस जो उस कॉन्स्टिट्यूएंसी को वो प्रतिनिधित्व देता है, ठीक है। और ये कहाँ आता है, ये बेसिकली लोकसभा में बैठेगा। अब जिस भी पॉलिटिकल पार्टी के पास इन सदस्यों की संख्या मैक्सिमम होगी, सबसे ज्यादा होगी, वही पॉलिटिकल पार्टी सामने आती है और प्रेसिडेंट को बोलती है कि हम जो है सरकार बनाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पर बात करते हैं कि कन्वेंशन क्या है कि जो भी लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी होगा, जिसके पास लोकसभा में सबसे ज्यादा बहुमत होंगे या जब सबसे ज्यादा जिसके पास एमपी होंगे, वो क्या करता है, प्रेसिडेंट के पास आता है और क्लेम करता है कि हमको सरकार बनाने का मौका दिया जाए। और वही पॉलिटिकल पार्टी क्या करती है, अपने इंटरनल मैटर्स में क्या करती है, प्रधानमंत्री का चुनाव करती है कि भाई एज अ पॉलिटिकल पार्टी वो डिसाइड करते हैं कि उनके लिए PM कैंडिडेट कौन है, who is going to be their PM candidate. तो ये ध्यान में रखना है हमें। हम सिटीजन्स जो हैं, एक नागरिक के तौर पर हम कभी भी अपने प्राइम मिनिस्टर का चुनाव नहीं करते, वी नेवर इलेक्ट दैट. इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा, हम कभी भी जो है अपने प्रधानमंत्री का जो है चुनाव नहीं करते हैं। हम एक नागरिक के तौर पर हम केवल और केवल अपने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का ही चुनाव करते हैं। हम क्या करते हैं, अपने संसदीय क्षेत्र का जो रिप्रेजेंटेटिव उसी को हम इलेक्ट करते हैं, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिए, कई लोगों में ये प्रैक्टिकल कंफ्यूजन होता है। So as a aspirant this kind of confusion should not be there with you. अब कुछ फैक्ट्स की बात कर लेते हैं जो कि प्रधानमंत्री के पद से रिलेटेड है। भारत का पहला first prime minister of India was Pandit Jawaharlal Nehru. Bharat के पहले प्रधानमंत्री होने का गौरव किसके नाम पर है? पंडित जवाहरलाल नेहरू के है। और उन्होंने 16 वर्षों तक, that is 16 years and 286 days तक जो है उन्होंने जो है इस पद पर वो बने रहे थे। तो एक तरह से कह सकते हैं एक अच्छा खासा लंबा कह सकते हैं एक्सपीरियंस या कह सकते हैं सर्विस पीरियड रहा था पंडित जवाहरलाल नेहरू का। अभी तक सबसे लंबा जो है रिकॉर्ड है इनके नाम से। ठीक इसी प्रकार से भारत का पहला फर्स्ट एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर का जो क्रेडिट है या जो कह सकते हैं जो ये उपाधि है वो जाती है गुलजारी लाल नंदा, ठीक है। तो गुलजारी लाल नंदा जो है भारत के पहले या भारत के इतिहास में पहले एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर के तौर पर उनका जो है उनको बनाया गया था। पहली बार उनको बनाया गया था जब पंडित जवाहरलाल नेहरू की डेथ हो गई थी, तो गुलजारी लाल नंदा को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई थी और and he was acting like the prime minister. और दूसरी बार जब लाल बहादुर शास्त्री का डेथ होता है, सडन डेथ होती है उनकी ताशकंद में, तो उसके बाद जो है अगेन गुलजारी लाल नंदा को जो है अपॉर्चुनिटी मिलती है and he was the first, he was for the second time he was serving as an acting prime minister. वो कभी रियल में प्रधानमंत्री नहीं चुने गए, ठीक है। ठीक इसी क्रम में इंदिरा गांधी, ये भारत के इतिहास में अब तक जो है पहली महिला प्रधानमंत्री, she is the only lady prime minister India has got. पहली महिला प्रधानमंत्री भारत के इतिहास में अभी तक यही है। इसके बाद जो है मोरारजी देसाई जो है भारत के इतिहास में सबसे वृद्ध, सबसे ओल्डेस्ट प्राइम मिनिस्टर हैं। जब वो प्रधानमंत्री बने थे उस समय उनकी आयु 84 थी और पहले जो कह सकता हूं मैं पहला प्रधानमंत्री है जिन्होंने अपने पद से जो है रिजाइन किया था। He was the first to resign from his office, ठीक है। He he became the first non Congress prime minister. Morarji Desai के नाम से एक और रिकॉर्ड है कि वो पहले गैर कांग्रेसी भारत के प्रधानमंत्री हैं, ठीक है। इसके बाद हम बात करने वाले हैं राजीव गांधी के। राजीव गांधी के नाम से रिकॉर्ड है he is the youngest prime minister. तो कई बार जो है इस तरह के फैक्चुअल इंफॉर्मेशन आपको पूछे जाते हैं BPSC में, इसीलिए इन फैक्ट्स को यहाँ पर मैं डिस्कस कर रहा हूँ। भारत का सबसे यंगेस्ट प्रधानमंत्री होने का गौरव किसके नाम पर है? तो लेट राजीव गांधी के नाम पर है। ठीक इसी प्रकार से VP Singh, Vishwanath Pratap Singh, he was the first prime minister of India who stepped down after vote of no confidence. इनकी सरकार के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन आया था और because of that only he was the first prime minister who step down, जिन्होंने रिजाइन कर दिया था, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा। इसके बाद है मिस्टर पीवी नरसिम्हा राव की हम बात कर रहे हैं। PV Narasimha Rao is the first person who became the prime minister of India and he was from Congress party only, but he was not from the Nehru Gandhi family. तो नेहरू गांधी फैमिली के बाद जो है कांग्रेस में से जो पहला व्यक्ति जो है प्रधानमंत्री बनता है वो है डॉक्टर यहाँ पर पीवी नरसिम्हा राव हैं, यहाँ पर ध्यान रखिएगा। He was from Andhra Pradesh, Andhra Pradesh से इनका जो है रूट्स हैं एंड इस प्रकार से क्या है, he is the first South Indian to become the prime minister, पहले साउथ इंडियन जो कि प्रधानमंत्री के पद को जो है ग्रहण करते हैं, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे अपने लेट प्रधानमंत्री वाजपेयी जी का, अटल बिहारी वाजपेयी जी की हम बात करेंगे। He is the first prime minister of India who is not from the Indian National Congress, Congress party से नहीं है, जिन्होंने फुल फाइव ईयर टर्म जो है कंप्लीट किया। That means पूरा पांच वर्ष का कार्यकाल करने का क्रेडिट इंडियन नेशनल कांग्रेस के अलावा, या कह सकते हैं भारतीय कांग्रेस के अलावा ऐसी किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का कैंडिडेट जिसने पूरे पांच साल का कार्यकाल कंप्लीटली हैंडल किया हो, उसका क्रेडिट जाता है हमारे लेट प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पे। He is the only prime minister, उनके नाम से जो है शॉर्टेस्ट टेन्योर भी है, दैट मीन्स सबसे छोटा कार्यकाल एक प्रधानमंत्री के तौर पर जो है वो भी जो है अटल बिहारी वाजपेयी के नाम से है। वो केवल और केवल 16 दिनों के लिए उन्होंने सरकार बनाई, 16 डेज के लिए उन्होंने सरकार बनाई थी। तो again that is again a factual information which is associated with late Atal Bihari Vajpayee ji. इसी के बाद हम बात करेंगे डॉक्टर मनमोहन सिंह की। Doctor Manmohan Singh is the first prime minister who comes from the Sikh community. तो पहले सिख प्रधानमंत्री होने का क्रेडिट भी डॉक्टर मनमोहन सिंह को जाता है। And he is the only, और we can say that he is the second, what is second नहीं फर्स्ट कहेंगे, prime minister who has been re-elected. तो दैट मींस कंप्लीट टू कह सकते हैं टर्म्स लगातार सर्व करने का मौका जो है आफ्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू जो है डॉक्टर मनमोहन सिंह को मिला। एंड आफ्टर डॉक्टर मनमोहन सिंह हमारे जो फोर्टीन्थ प्राइम मिनिस्टर हैं कह सकते हैं भारत के नरेंद्र मोदी जी, वो भी जो है उन्होंने लगातार दो टर्म, इस समय सेकंड टर्म वो अपना सर्व कर रहे हैं, तो ये क्रेडिट उनके नाम पर भी है, ठीक है। तो कांग्रेस के कह सकते हैं कांग्रेस पार्टी की तरफ से अगर बात की जाए तो पहले नॉन कांग्रेसी प्रधानमंत्री जो लगातार दो कार्यकाल एक साथ कर रहे हैं, बैक टू बैक कर रहे हैं, उनका क्रेडिट जा रहा है डॉक्टर यहाँ पर श्री नरेंद्र मोदी जी के नाम से जा रहा है ये क्रेडिट, इस बात को ध्यान में रखेंगे। अब हम बात कर रहे हैं पावर्स ऑफ द PM, प्रधानमंत्री की शक्तियों के बारे में बात करते हैं। तो पहली बात क्या है कि he is the head of the council of minister, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर उसके हेड होते हैं, ठीक है, और किस व्यक्ति को उस काउंसिल में इंक्लूड करना है, उसको अपॉइंट कराना है मिनिस्टर के तौर पर, ये निर्णय कौन लेते हैं? भारत के प्रधानमंत्री ही लेते हैं। भारत का जो भी प्रधानमंत्री होता है वो मंत्रालय डिस्ट्रीब्यूट करता है अलग-अलग मंत्रियों को, और इनफैक्ट उसकी रीशफलिंग भी कर सकता है। ऐसा नहीं कि कोई मंत्रालय आपको दिया गया है तो दैट इज परमानेंट, उसकी रीशफलिंग भी की जा सकती है। He can also ask the minister to resign, किसी भी मंत्री को बोल सकते हैं कि आप रिजाइन करिए, या प्रेसिडेंट को कह सकते हैं कि आप इस मिनिस्टर को क्या करिए, डिसमिस करिए। तो डिसमिस करने की सलाह प्रेसिडेंट को कौन देगा? प्राइम मिनिस्टर देंगे, या किसी भी मिनिस्टर को बोल सकते हैं कि आप अपने पद से क्या करिए, रिजाइन करिए। ये शक्ति किसके पास है? भारत के प्रधानमंत्री के पास भी है, ठीक है। अगर भारत का प्रधानमंत्री रिजाइन करता है, ठीक है, तो इस तरह से क्या कहा जाएगा, हिज रेजिग्नेशन और death leads to the dissolution of the council of minister, उसकी, ठीक है, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा, अगर वो रिजाइन करेंगे तो पूरा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर डिसॉल्व हो जाता है।
और प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर के जो है, एक कह सकते हैं कि इन दोनों के बीच में एक अनूठा सा संबंध है कि वो सारी सारी इंफॉर्मेशन जो एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड है वो पास करते हैं। जितनी भी एडमिनिस्ट्रेटिव इंफॉर्मेशन अगर प्रेसिडेंट को चाहिए होती है तो that is communicated to the president via prime minister of India. इस बात को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और ही submits the consideration of council of minister on any matters, ठीक है। जो भी डिसीजंस लेते हैं वो सारी की सारी जो डिसीजंस होंगे वो जो है उसको जो है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के तौर पर दी जाती है, ठीक है। He is the leader of the lower house, Lok Sabha के लीडर होंगे, ठीक है। But he can also be, he can also come from the Rajya Sabha. तो ऐसा कोई कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट नहीं है कि भारत का जो प्रधानमंत्री होगा वो लोकसभा से ही आएगा। No, as a member he can come from the Rajya Sabha, but he is considered as a leader of the Lok Sabha, ठीक है। लोकसभा का उसको लीडर माना जाता है, लेकिन व्यक्तिगत तौर पर वो राज्यसभा से भी आ सकते हैं, इसमें कोई प्रतिबंध नहीं है, ठीक है। सरकार की जो भी पॉलिसीज होती है उनकी अनाउंसमेंट जो है प्रधानमंत्री के द्वारा की जाती है लोकसभा के पटल पर, ठीक है। और प्रधानमंत्री के द्वारा प्रेसिडेंट को एडवाइस किया जाता है और उनकी एडवाइस पर बहुत सारी अपॉइंटमेंट्स होती हैं, जैसा कि हमने देखा था राष्ट्रपति की शक्तियों में, ठीक है। As a president, as a prime minister of India he heads the national development council, NDC को लीड करते हैं। ठीक इसी प्रकार से NIC national integrated integration council को भी लीड करते हैं। इंटर स्टेट काउंसिल के भी जो है हेड होते हैं और नीति आयोग का भी हेड कौन होता है? भारत का प्रधानमंत्री होता है। ठीक इसी प्रकार से नेशनल वाटर रिसोर्स काउंसिल है, उसका भी हेड कौन होता है? जो भी भारत का प्रधानमंत्री होगा। तो ये जो है कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज आती हैं आपके शोल्डर्स पे when you are acting like the prime minister of India. अब इसी क्रम में हम बात करेंगे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की बात कर लेते हैं। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को अगर हम बात करें, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को आप एक डायग्राम से समझ सकते हैं कि मान लीजिए ये टीम है, ये ये बड़ा सर्कल क्या कहलाता है? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का। और इस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में ही जो है एक छोटा सर्कल होगा, या कह सकते हैं इसका जो हेड होगा वो इसका पार्ट होगा जिसको हम PM कहेंगे, ठीक है। The PM and the council of minister are called as the real executive. Real executive का मतलब क्या है कि सारी रियल डिसीजन, रियल पावर इन्हीं लोगों के पास होती है, ठीक है। और इनका, इनका, इनको क्यों रखा गया, what is the utility of this council of minister? So the council of minister which is being headed by the prime minister, इसकी रिक्वायरमेंट क्या है? It is going to aid and advise the president. तो यहाँ पर जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो क्या करता है? वो एड और एडवाइस करता है किसको? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को। और ये प्रो, ये प्रोविजन कहाँ दिया गया है? संविधान के अनुच्छेद 74 में। दैट मींस कि when you look into article 74, तो आर्टिकल 74 आपको ये इंफॉर्मेशन दे रहा है कि भाई There will be a council of minister, council of minister रहेगा। उस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का हेड, उसका मुखिया कौन रहेगा? भारत का प्रधानमंत्री रहेगा। और ये जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, इसको, इसका निर्माण क्यों किया जा रहा है कि ये जो है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को क्या करेगा, एड और एडवाइस करेगा उनके काम करने में, ठीक है। तो ये है आर्टिकल 74 के ऊपर, ठीक है। इसके बाद जो है जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है उसकी जो है सम, उसकी जो है स्ट्रेंथ के ऊपर कह सके तो उसकी, उसका जो संख्या बल है, नंबर जो है डिसाइड कर दिया गया है कि ये फिक्स है। उसका संख्या बल कितना होगा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का? 15% of the Lok Sabha. That is जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है which will include PM can not be maximum और it can not be more than 15% of the Lok Sabha. जो लोकसभा की स्ट्रेंथ है उसका जो है 15% से अधिक नहीं हो सकता है। और ये संशोधन कब लाया गया था? 91st कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2003 के द्वारा जो है इस, इसको जो है इंपोज किया गया था। उसके बाद नेक्स्ट प्रोविजन है जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से रिलेटेड है कि भाई जो भी व्यक्ति जिसको एंटी डिफेक्शन लॉ के आधार पर जो है डिस्क्वालीफाई किया जा रहा है, या कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अगर उसको anti defection law, anti defection law के वजह से, दल बदल कानून की वजह से उसको क्या किया गया है, उसको डिस्क्वालीफाई किया गया है, तो ऐसे व्यक्ति को जो है हम क्या कर सकते हैं, we can not appoint him as PM. ऐसे व्यक्ति को, ऐसे डिस्क्वालीफाइड मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को हम प्रधानमंत्री नहीं बना सकते हैं। ये प्रोविजन कहाँ है? अगेन 2003 के द्वारा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया था, जिसमें नाइंटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में ये प्रोविजन को जो है इनकॉर्पोरेट करा गया। अब यहाँ पर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स से रिलेटेड एक और इंपॉर्टेंट है, और Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से प्रिलिमिनरी एग्जाम में कई बार ये जो है एग्जैक्टली आपको ऐसी ही लाइन मिल जाएगी आपके प्रश्न पत्र में कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो कलेक्टिवली किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? लोकसभा के लिए। ध्यान में रखिएगा, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है उसकी जिम्मेदारी किसके लिए है? उसकी कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी लोकसभा के प्रति है, ठीक है। नेक्स्ट है, a minister who isn't a MP of six, for a six consecutive month shall cease to be a minister, ठीक है। तो यहाँ पर जो है भारत में जो भारत का संविधान है वो कहता है कि किसी भी व्यक्ति को, any citizen, any citizen of this country, कोई भी नागरिक जो है उसको मंत्री बनाया जा सकता है, इनफैक्ट चीफ मिनिस्टर बनाया जा सकता है, उसको प्रधानमंत्री बनाया जा सकता है, लेकिन कंडीशन क्या है कि छह महीने के अंदर उसको क्या लेनी है, he must be a member, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास अगर छह महीने के अंदर मेंबरशिप नहीं मिलती है तो आपको क्या किया जाएगा, आपको हटा दिया जाएगा। Minister who is not a member of parliament for six consecutive month shall be cease to be a minister. तो ये कंडीशन है। फिर नेक्स्ट है, a minister who can not take part in proceeding of both house as he is a member of the government but can vote only in, ठीक है। तो एक मंत्री के तौर पर एज अ मिनिस्टर आप जो है दोनों हाउस की प्रोसीडिंग्स में पार्टिसिपेट कर सकते हो, that means Lok Sabha और राज्यसभा दोनों की प्रोसीडिंग्स में पार्टिसिपेट कर सकते हो। लेकिन अगर जब वोट का बात आएगा, that means voting के मत का बात आएगा, तो आपके पास जिस भी, आप जिस भी हाउस को बिलोंग करते हो उसी हाउस में आपके पास क्या होगा, वोटिंग अधिकार होगा। तो ये ध्यान रखिएगा हमेशा, ठीक है। तो minister he can be from Lok Sabha, he can be from Rajya Sabha, simultaneously he can participate in the proceedings of Lok Sabha and Rajya Sabha. दोनों की जो कार्य, कार्रवाई चलती है उसमें वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि होम मिनिस्टर जो हैं वो राज्यसभा में भी रहते हैं, कई बार भारत के प्रधानमंत्री लोकसभा में भी हैं, राज्यसभा में भी हैं, तो that means they are participating in both houses. लेकिन जब वोटिंग या मत के अधिकार की बात आएगी तो जहाँ से आपकी सदस्यता है, जिस भी सदन की आपके पास सदस्यता होगी, मान लीजिए आप लोकसभा के सदस्य हैं तो अपना वोट का अधिकार आप केवल लोकसभा में डाल सकते हैं। ऐसा, ऐसा नहीं है कि आप राज्यसभा में आके अपने वोटिंग अधिकार का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। अब हम जो है कैटेगरी के ऊपर बात करने वाले हैं। Category again it's very very important topic preliminary exams के पॉइंट ऑफ व्यू से अगेन ये बहुत ही सेंसिटिव, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ पर जब हम मिनिस्टर्स की बात करते हैं तो भारत में तीन तरीके के जो आपको मिनिस्टर्स देखने को मिलेंगे, जैसे cabinet minister, minister of state और डेप्यूटी मिनिस्टर का, ठीक है। तो कैबिनेट मिनिस्टर कौन होता है? कैबिनेट मिनिस्टर जो कैबिनेट मीटिंग में पार्टिसिपेट करता है और केंद्र सरकार में, केंद्र सरकार में बहुत ही इंपॉर्टेंट मंत्रालय उसके पास होगा, इंपॉर्टेंट पोर्टफोलियोज होंगे उसके पास, उसको हम क्या करते हैं, कैबिनेट मिनिस्टर का जो है रैंक देते हैं। और कैबिनेट मिनिस्टर जो है कैबिनेट मीटिंग को पार्टिसिपेट कर सकता है, that means he will be part and parcel of the cabinet meeting, जब भी कैबिनेट मीटिंग सरकार के द्वारा कॉल की जाएगी। ठीक इसी तरह हम एमओएस की बात करते हैं, मिनिस्टर ऑफ स्टेट की बात करते हैं, तो बेसिकली एमओएस दो तरीके के होते हैं। एक तो क्या होता है इंडिपेंडेंट चार्ज, that means आपके ऊपर कोई भी जो है ऊपर जो है मंत्री नहीं होगा, that is cabinet मंत्री नहीं होगा। या दूसरा हो सकता है कि आप मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं और आपके ऊपर क्या है कोई कैबिनेट मिनिस्टर है, that means आपको अटैच किया गया है कैबिनेट मंत्री के साथ, ठीक है। तो बेसिकली एमओएस का काम क्या होता है, जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट होते हैं वो कैबिनेट मंत्री को हेल्प करते हैं, असिस्ट करते हैं उनके काम करने में, और जब तक इनको बुलाया नहीं जाएगा इन पर्सन तब तक he can not take part in the meetings और he can not be part and parcel of the cabinet meeting. इस बात को ध्यान में रखिएगा। ठीक इसी प्रकार से डेप्यूटी मिनिस्टर का होता है, डेप्यूटी मिनिस्टर जो होते हैं they are also attach with cabinet ministers और मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स।
इनसे नीचे होते हैं डेप्यूटी मिनिस्टर, और जनरली इनकी हेल्प और असिस्टेंस के लिए ही उनको जो है इनको रखा जाता है। दैट मीन्स जो डेप्यूटी मिनिस्टर होगा वो मिनिस्टर ऑफ स्टेट या कैबिनेट मंत्री को जो है उनके काम में हेल्प या असिस्ट करता है। So that is for today's class. Hopefully आपको ये क्लास इंटरेस्टिंग लगी होगी और नेक्स्ट क्लास के लिए वेट करते हैं जहां पर हम अगेन एक नए इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ आपके साथ मिलने वाले हैं। Till then thank you so much and do take care of yourself.